हेलो मेरे प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सब लोग वेलकम टू मा यूटूब चैनल तो आज मैं आपके लिए हिंदी का वीडियो लेकर आई हूँ उसमें आपको क्या जानकारी मिलेगी कि कौन सा विक्ति क्या काम करता है और जो वो काम करता है उसका नाम क्या होता है उसको क किस नाम से बुलाते हैं तो आज हम यह वीडियो में जानेंगे तो किसके पास जाओगे काम क्या होता है और क्या नाम होगा ठीक है तो इधर लिखा है काम और इधर लिखा है नाम तो मेच या लकडी का जो भी काम हम करवाने जाते हैं कुरसी बेड तकत या फिर मेच जो भ पेंटर भी कहते हैं, फिर मिट्टी का बरतन खरीडने, तो मिट्टी का बरतन बच्चों आप किसके पास जाते हैं, जैसे आप लोग पैसे रखने के लिए गुल्लक लेके आते हैं, या प्याली छोटी छोटी लेके आते हैं, मिट्टी की, तो वो आप किसके पास जाते हैं, तो उसको क्या कहते हैं कुमार, तो इस तरह से यहां पर लिख देंगे कुमार, ठीक है, तो मिट्टी के बरतन खरीबने हम कुमार के पास जाते हैं, फिर उसके बाद कपड़ा सिल्वाने, कपड़ा सिल्वाने आप किसके पास जाते हैं, कपड़ा सिल्वाने मम्मी जाती हैं, दो भूझे तो कपडा सिलवाने, हम जाते हैं दरजी के पास, यहां पर लिखते हैंगे, दरजी, यह हो ग压 काम, नाम किसे पास पास जाते हैं, जो भी लोहे का सामान बनता है चाकू है खुर्पी है तो यहां पर लिख देंगे लोहार तो खुर्पी बनाने लोहार के पास हम जाते हैं तो अब आगे हम पहचानेंगे कैसे पहचानोंगे कि जैसे कि यहां पर रखी है आईस यानि कि यहाँ पर बर्फ रखी है तो बर्फ ठंडा होता है सभी को पता होगा चू कर देखा होगा आइस क्रीम खाते हैं बर्फ खाते हैं तो वो होता है ठंडा तो इसको पहचानेंगे कैसे हम चू कर पहचानेंगे दूर से तो नहीं जानते हैं कि बर्फ किस तरीके क तो चुकर पहचानेंगे कि बरफ ठंडा होता है फिर उसके बाद ये कौन सी आकरती बनी है बच्चों आप सभी लोग जानते होंगे कि ये कौन सी आकरती बनी तो इसमें कुछ लड्डू जैसे दिख रहे हैं तो ये बने हैं लड्डू तो लड्डू का स्वाध होता है तो लड़ू को आप खाकर पहचानेंगे, खाकर, तो यहां पर यह ओगया, खाकर, तो लड़ू को जब मुझ में हम खाएंगे, तभी तो उसका स्वात जानेंगे, कि गशा होता है, तो खाकर हम उसको जानेंगे, फिर गंटी, अगर घंटी कहीं पर बज रही है, उसकी आवाज आपको कैसे पता जलेगी ये तो आप उसको सुनकर तो इसको हम किस तरह से जानेंगे सुनकर तो यहाँ पे लिख दिया सुनकर गंटी की आवाज हम सुनकर पहचानते हैं कि हाँ गंटी बज रही है तो यहाँ पे जैसे की कार बनी है तो कार का रंग आप किस तरह से पहचानेंगे बच्चों कार को जब आप खड़ी देखेंगे तभी तो जानेंगे तो इसको क्या होगा देख कर देख कर देख कर हम पहचानेंगे कि हाँ कार लाल रंग की है किस कलर की है ना लाल रंग की है तो उसको देख कर पहचानेंगे फिर next है जहां पर बना है फूल तो यह फूल बना हुआ है तो फूल की खुश्बू को आप कहजे पहचानेंगे कैसे पहचानेंगे बताईए तो इसकी फूल की महें कहीं भी जैसे फूल रखा हो या फिर पर्फ्यूम हो या धूबती हम लगाते हैं उसकी खुश्बू आती है ना तो हम कैसे सूंग पहचानते हैं तो यहां पर हम लिखेंगे तो यहां पर हो गया सूंग कर तो फूल की खुश्बू हम सूंग कर पहचानते हैं तो इस तरह से सभी बच्चों को पता चल गया होगा फूल की महक सूंग कर हम पहचानते हैं तो अगर आपको मेरा ये वीडियो जरा सावी हेलफ फूल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेर कीजिए साथ में अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और पास में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके थाइंक्स पर वाचिंग मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाइब और आपकेल